कबीर का कवित्व। कबीर के विविध रूप हैं। कबीर मूलतः और अंततः भक्त थे, इसलिए उनकी वाणियों का आध्यात्मिक रस ही आस्वाद्य होना चाहिए। उस, उनके नाना रूपों, कवि, समाज सुधारक, धर्म, सर्वधर्म समन्वयक, हिंदू मुस्लिम एक के विधायक के रूप में, विशेष संप्रदाय के प्रतिष्ठाता के रूप में और वेदांत व्याख्याता दार्शनिक के रूप में भी उन्हें माना जाता है। पर कबीर को उन्हीं रूपों में से किसी एक का प्रतिनिधि समझना असंगत है। इनमें सब में भक्ति मुख्य एवं अन्य उप उत्पाद बाई प्रोडक्ट हैं। कबीर का कवित्व रूप का विश्लेषण करने पर कबीर के आध्यात्मिक, नैतिक एवं समता विषयक विचारों की सभी लोग मुक्त कंठ से प्रशंसा करते हैं, किंतु उनकी कविता के काव्यत्व के संबंध में लोग अनेक प्रश्न चिन्ह लगाते हैं। कुछ आलोचक उनके भाव पक्ष की श्रेष्ठता को दबे कंठ से स्वीकार करते हुए भी कला पक्ष की पुष्टता में संदेह प्रकट करते हैं और उन्हें छंद शास्त्र के नियमों से अनभिज्ञ बताते हैं। वस्तुतः कबीर ने कविता लिखने की प्रतिज्ञा करके अपनी बातें नहीं कही थी। मूलतः वे भक्त हैं, उनका कवि रूप घलवे में मिली हुई वस्तु है, बाई प्रोडक्ट उप उत्पाद है। वे स्वयं कहते हैं, तुम जन जानो गीत यहो यहो निज ब्रह्म विचार। कबीर की काव्य संबंधी धारणा के संबंध में विवेचना करने पर वस्तुतः किसी काव्य का आलोचना शास्त्र उसी काव्य से निकलता है। अतः कबीर के काव्य का उनकी धारणा के अनुरूप मूल्यांकन करते हुए उनके काव्य सौष्ठव का वास्तविक साक्षात्कार होता है। कबीर लोकमंगल की भावना पर आध्यात्मिक काव्य की सृष्टि करते हैं और उनकी आत्मानुभूति की सहज अभिव्यक्ति का रसास्वाद ही उनकी कविता है। उनके यहाँ सजावट, अलंकरण या चमत्कार की प्रवृत्ति नहीं है। उनमें कवि पद का अहम भाव नहीं है। वे स्पष्ट कहते हैं, तुम जन जानो गीत यह, यहु मन ब्रह्म, यहु मम, मम ब्रह्म विचार। या फिर कवि कवि ने कविता मोए कापड़ केदारो जाए, केस लुंच लुंच मरे बरतिया तिन में किन्हु न पाए। और एक दूसरी जगह कबीर कहते हैं कि लाया साखी बनाए कर इत उत अक्षर काट, कहे कबीर कब लग जिए झूठी पत्तल चाट।
वास्तव में कबीर का काव्य कल्पना की उड़ान का मनोरंजन नहीं है। वह आत्मानुभूति में तन्मय तथा हृदय के द्रवीभूत हो जाने का आनंद है। यही कबीर के काव्य सौष्ठव की मूल आधार भीति है। कबीर की भाव प्रणवता आत्मिक अनुभूति की सशक्त अभिव्यक्ति ही उत्कृष्ट सृजन की आधारभूमि है। निष्कलुष भाव इस आत्मानुभूति का स्रोत है। कबीर का भाव प्रणव भक्त हृदय भावावेश में अपूर्व तन्मयता एवं तल्लीनता से आराध्य की अनुभूति को अथवा उनकी अनुभूति के प्रयत्न में अपने अंतःकरण के महान भावों को अभिव्यक्त करता रहा है। उनकी आत्मविह्वलता या आत्मविभोर होने की अवस्था ने अनायास ही उनकी वाणी से काव्य धारा को प्रवाहित कर दिया है और इसके पाठक को आनंदमग्न। कबीर की इस अनुभूति में गहनता एवं तीव्रता है। कबीरा बादल प्रेम का हम पर बरसा आए, अंतर भीगी आत्मा हरी भरी बनराय। या नैना अंतर आवतो जो हूँ पलक छपे हूँ, ना देखूँ मैं और को ना तो देखन देव। कबीर वस्तुतः आध्यात्मिक अनुभूति के कवि हैं। कबीर काव्य का मूल विषय है यह आध्यात्मिक अनुभूति। इस परम तत्व के सौंदर्य के दर्शन, उसके प्रति प्रेम, विरह और मिलन के क्षणों की अनुभूति ही उनके इस काव्य का भाव पक्ष है। असीम अनंत ब्रह्मानंद में आत्मा का साक्षीभूत होकर मिलना कुछ वाणी की अगोचर पकड़ में न आ सकने वाली ही बात है, पर बेहद्दी मैदान में रहने रहे कबीर ने इस गंभीर गूढ़ तत्व को मूर्तिमान कर दिया है। वाणी के ऐसे बादशाह को साहित्यिक काव्यानंद का आस्वाद करने वाला समझना उचित ही है। कबीर अरूप को रूप द्वारा व्यक्त करते हैं। कबीर के प्रेम का आलंबन निराकार निर्गुण है, अतः इसका इंद्रिय ग्राह्य रूप एवं लीला वर्णन संभव नहीं था। अतः कबीर का प्रेम और सौंदर्य चेतना प्रतीकों के आवरण में वस्तुतः सूक्ष्म, अमूर्त एवं अभ्यंतर स्वरूप ही है। ये प्रेमानुभूति और सौंदर्यानुभूति उल्लास और आह्लाद के रूप में ही अभिव्यक्त हुई है। कबीर की काव्यानुभूति सौंदर्य, प्रेम और ज्ञान की अनुभूतियों का समन्वय है। उनके रहस्यवादी शैली बन जाता है। पार ब्रह्म के तेज का कैसा है अनुमान, कहिबे को शोभा नहीं देखा ही परवान, हरि रस पिया जानिए।
कबीर ने जहाँ भावुक प्रेमी के मिलन के क्षणों को मार्मिकता से प्रस्तुत किया है, वहीं विह्वल प्रेयसी के घनीभूत विरह की मर्मभेदी अनुभूति को स्वर दिया है। भीजे चदरिया प्रेम रस बूंदन, आरती साज के चली सुहागन प्रिय अप्पन को ढूंढन। आखड़ियाँ झाई पड़ी पंथ निहार निहार, जीभड़ियाँ छाला पड़ा पीयू पुकार पुकार। कबीर के काव्य में व्यंग धर्मिता बहुत गहरे स्तर पर अभिव्यक्त हुई है। विकृतियों पर व्यंग करने में और चुटकी लेने में कबीर अपना प्रतिद्वंद्वी नहीं रखते। पंडित और काजी, अवधू और जोगिया, मुल्ला और मौलवी, सभी उनके व्यंग से तिलमिला जाते हैं। अत्यंत सीधी भाषा में वे ऐसी चोट करते हैं कि चोट खाने वाला केवल धूल झाड़ कर चल देने के सिवा और कोई रास्ता नहीं पाता। ना जाने तेरा साहिब कैसा है, मंद मस्जिद भीतर मुल्ला पुकारे, क्या साहिब तेरा गहर पहरा है। चीटी के पग नेउर बाजे, सो भी साहिब सुनता है। उनका व्यंग भी सरस है, आक्रामक आत्मविश्वास एवं लापरवाही की ढाल से सजा हुआ व्यंग सामने वाले पर गहरा प्रहार करता है।